नारायन नारायन भज्मन नारायन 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 अच्छतंके सवं कृष्णदाम दरम रामना रायडम वल्लभम करता हूं आप सभी लोग लिंक को सेयर कर दीजिए और हम सभी लोग आज के क्लास को प्यारम करते हैं तो आज का जो सबसे पहला प्रश्ण है वह आपके सामने यहां पर होगा चप्टर वाइस की इस रिंखला में हम लोग आगे बढ़ रहे हैं और आज जो प्रश्ण होंगे होते हैं और जो है प्रश्ण रहेंगे आज के बहुत ही बहतरीन जो है क्लास होने वाली है तो आप सभी लोगों से करते हैं आज की सबसे पहला कोशन है कि प्रत्यत नहीं प्रयत्न के आधार पर लग किस प्रकार की ध्वनी है जब हम लोग बोलते हैं तो उस टाइम बताना कि यहां पर प्रयत्न नहीं यहां पर यहां पर प्रयत्न आपर नहीं है उसको प्रकार कहा जाता है पार्स्विक ठीक है इस आप लोग क्या कर देंगे पारस्री आगे चले चलते हैं नेश वाले को चलेंगे दूसरा इस प्रशन का उत्तर आप सभी लोग कीजिएगा कि निम्न में से कौन सा सब्द और मात्रिक है क्या पुछ रहे हैं इसमें से बताइए कि कौन सा सब्द है जो क्या है औमात्रिक हैं अब इसमें से औमात्रिक वाले को आप लोग तुरण्ट पकड़ लीजिए क्या है और मात्रिक जल्दिस बताएं सभी लोग प्रश्णों को करते रहें और अपने सभी ग्रूप में जितने भी आप लोग के एक्ट्व कर रहे हैं कि निवन में से कौन सा छहाना इसमें से उत्तर तो आपको इस पष्ट दीख रहा है इसमें उत्तर क्या बन जाएगा का लगव ठीक है नेश्क को संच रहा है महाप्राण वर्न हैं तो निवन थीत मैं से बताओ कहुत है जोदो को जोड़ते चलिए एक दूसरख से जो अगर आप लोग देख रहे हैं तो उसका नकल तो मत कीजिए नकल मत किजिए लेकिन आप देखिए कि हमसे कहां आगे जा रहा है कहन पिछे जा रहा और आपका जो पढ़ने का फ्रहा किस तर्थ तक पहुँच रहा है आपि उससारी बातों को ध्यार में रखते रहें प्रश्न को करते रहें महाप्राण कौन सावन है इसको आपको बताना है मैं बताया हूं वर्गों के दूसरा चौथा और प्रत्याहार वाले वरण जो होते हूं महाप्राण होते हैं तो दूसरा है यह देखो पहला है नहीं क्या हो जागा एंसर अ करेक्ट हो जाएगा ठीक है नेश वाले कोसन लेते हम लोग हिंदी सब्द कोस में अंग वह किस वन के सांथ आता है इसको बताओ किसके सांथ में आएगा इस प्रश्ण का उत्तर आप सभी लोग करते रहे जो भी प्रश्ण आपके सामने दिख रहा है अपक्या लगाति है उत्तर दिख कोर प्रश्ण संक्या चार इस चार के उत्तर में आणा चाहिए वह क्या आणा चाहिए या फिर यहां पर और भी आप कर सकते हैं जो हो सकता है कि उसमें हो उत्तर और दिया frag बाद में तो यह उँगता है इसे के बाद लग तो ने पुर दोर जाएगा फिर यह तो इसको आप लोग कता ही ना छोड़िएगा इस प्रश्ण को पढ़िए और इससे समंधित जो उत्तर बनेंगे उसको आप लोग जरूर दीजिए अच्युतं के सवं कृष्णदामो दरं रामना रायड जानकी वलभं अच्छा जो एक संस्कृत में बताया था जो लौ की ही तरह होता है वो इस तरीके से लिखा जाता है इसको आप लोग भूल गए क्या होता है इसको भूल गए या याद है हां यह दूस्प्रिष्ट होता ह क्या होता है दूस्प्रिष्ट मैं कब से दिमाग में ले रहा था कि जो कोशन नंबर वन आज का था लाव वाला जुस पर हम लोग पार्शिक पर कर रहे थे हम सोच रहे थे कि इसका नाम इसको क्या बोलते हैं दिमाग कभी को आ गया दिमाग को चड़ता नहीं है एक को दे लगुत्तम इकाई क्या होगी ए है बीस का गायब है तो वी वाले को आप लोग यहां पर लिख लीजिए मान लेजिए कि सब्द के बाद एक आज आए पद ध्वनी वाक्य तो किसके सांथ आप लोग लोगे तो जो सार्थक लगुत्तम इकाई है वह ध्वनी होगी क्या भी अलग अगर आप लोगे तो यह क्या कहोगे आप इसको ध्वनी को लो नेक्ष कोस्टन लो नीचे आओ इनमें से कौन सावण अलप प्राण वेंजन है अब अलप प्राण और महाप्राण मैं पहले बता था विब कि एक तीन पांच और याण प्रत्याहार वाले या जबकि दूसरे चवथे और सल वाले क्या होंगे महाप्राण वाली धुनिया होंगे ठीक है चलो इस वाले प्रश्न का उत्तर बताते चलिए जैश्री राम नाराण स्रीहरी अयुष्मान भवव दिग्वीजेव च्रिश्रीव किर्तिमान भवव और जो भी थोड़ी वहत अल्पप्रान हो जाएका अर जितने लोगों को अभी मिल रहा होगा आप लोगों को कुईज बहुत दिनों से लोग करहे थे सर अब लोगों का भी कईज मिलना स्टार्ट हो गया होगा और Mpt 8 का भी अभी कुईज चल रहा है स्चिर रे और विलाज के लिए और वाला सिस्टम मिल जाता तो आप लोगों को PDF भी send कर दिया जाता है आप लोग उसमें सही अगर credentials देते हैं तो अगर उसमें सही information देते हैं तो आपको पूरा आपका response seat answer seat क्या सही है वो भी सब कुछ भेज दिया जा रहा है तो इन में से कौन सा वाण इस पर सरेंजन नहीं है यह बताना सबक्या होते है इस पर सोफ कितने होते हैंusta फ़प्शीस जा इन चार वणों को अंतास्त दो यहां प्रत्याहार के अंतरगत आने वाले जो वर्ण हैंसंब अंतस्त कहे जाते हैं यहां पर यहां व्यांजन इस पर नहीं है नेश को संच लो लेते हैं यहां तक देखना यहां तक है ठीक है यहां व्यांजनों को क्या बोलते हैं अभी अभी इस प्रशन का उत्तर हम लोग दिये हैं अभी अभी इस प्रशन का उत्तर हम लोग दिये हैं तो यह जो 25 वन है यहीं सबस्ट कहे जाते हैं अंतस्त में चार वन आते हैं ठीक है एक पूल चार वन आते हैं हिंदी में यारल लिखा जाता है ध्यान देना संस्कित में यारल दिखते हैं तो यह सब्सक्राइं प्रत्याहार प्रत्याहार के पुछ दिया जाएगा फिर आपको कर्म ध्यान देना तूसरे और यह उन्जन वहां वहीं वह सल प्रत्यहार के वन उसमें कहे जाते हैं इसमें भी चार जाए座ेंच भंट हो जाएग देखंऑ जहां पर बताने लायक है आप संको डिसकुस करने वाली बेगा तरफ कर देंगे बहुत अब बारे गुरू क्या बात है नेक्ट को सन लेते हैं अब कहें लिखाएगा दंतव यावन अकॉंट से हैं कहें लिखाएगा दंती कॉंट से हैं तो आपको पता आना चाहिए लितूलसानाम दंता है ल्वलसानाम दंता है तो यहां पर आपका ल्वीत भिखाएने देता है इसलिए इसको छोड़ दीजिए उत्त दो अब यहां पर क्या हो जाएगा कम करें तो फॉ कि खोँर्ण स्थान कहों सा को थो कवर्ग में आएगा अऱ कौकर किसमने आ जाता है खगेंगौ क्या जाएगा जितने भी कवर्ग में आएंगे ठीक और आएगा विसरग आएगा इन सबका कंठ होता है तो इस प्रशन का उत्तर क्या हो जाएगा बी करेक्ट हो जाएगा चले नेक्ष कोस्टन लेते हम लोग निवन में अर्धस्वर क्या है हाँ एक हिंदी में यह कांसेप् लोग बार-बार देखते हैं कि इसमें से और्धस्वर क्या है और मूलस्वर दिर्गस्वर रश्वा आग्रस्वर अग्रस्वर मध्यस्वर इस तरीके से कोस्टन यहां पर हिंदी में बनता है हमारे संस्कृत में अग्रया पर ऐसा कुछ नहीं बनता है मैं आपको अब है और हिंदी में क्या है इस चीज़ को मैं आपको यहां पर बताता चल रहा हूं तो ध्यान देना में कुछ स्वर के बारे में कुछ पहले लिख देता हूं जो यहां पर समझेद्न कुछ चीजें बार-बार आती रहेंगी तो एक तो होता है पहले आप लोग पढ़ते हैं ठीक क्या करें रश्षवस्वर है जो रश्षवस्वर हो होता है बस इतने ही होते हैं यहां री वाला कोई है मूल स्वर और ई उप री दिख रहा है पूरा और य थोड़ा सा खिसका देते हैं हां ऐसा तो यह मूल हो गए फिर बात आती है दिर्गस्वर कौन कौन से हैं कि दिर्गस्वर होता है आप द्यान देना यहां संस्क्रित से कुछ चीज़ें आपको अलग मिलेंगी आ कि दिर्गस्वर कि नहीं दिखाई दे इना उसकर आता है अडया इक हो और हम लोग संस्कृत में लिखते हैं इस तरिके स्कूल होगा यहां आगात स्वर है कि वह लेक के साथ है सबताएगा एक है अब बात आती है आपकी अग्रस्वर अग्रस्वर कौन-कौन होते है आज बता देली वाली क्लास में आप वह से नहीं देख पाओगे एठीक है रश्व इभी आता है दिर्ग इ भी आता है तो ई इए आए अए कि क्या है आपके है किए अग्र आ जाते है उसका बाता है मध्यसवर में कौन-कौन आते हैं मजद्षवर में पस्ट मैं कुछ नेले लीजिये अवभी बचे है इसको लेलिजिये और पस्ट मैं आगत वाला भी आ जाता है आ आ रहा है इसलिए भी आ जाग ठीक है पस्ट मैं तो इसको ले लीजिए अब कुछ बनता एक बनता है संवरित और एक बनता है अर्ध संवरित एक बनता है विवरित ठीक और अर्ध विवरित यह चार पॉइंट यहां से देख लीजिए काम देगा कई जगह आता रहता है एक हो यह आता है संवरित स्वर यह संवरित स्वर हैं इसको भी देख लीजिए, इनके बीच में जो डीप में जाएंगे, जब कभी हिंदी डीप में हम पढ़ाने का उस्वर मिला, तो उसमें हम चर्चा करेंगे, कैसे, लेकिन हमारे संस्कृत में बड़े अच्छे स्वताया गया है, आप लोग देखे होंगे, कि स्वर कौन से है सबका बताया गया है, लेकिन अब यहां पर इनके नुसार भाई देख लिजिए, थोड़ा से इसलिए हमको भी यहां पर रटने जैसा कुछ लगता है अभी, कि आप लोग अभी रटोगे ही इसको, और दो पॉइंट और लिख लिए, क्या लिखे है, संवरित, संवरित अर्दस्वर नहीं, अर्दस्वर लिखे, अभी अर्दस्वर की बारे में नहीं बात, यहां लिख लें, अर्दस्वर संवरित, यह हो जाएंगे, और उसके बाद आप बात कीजिए, यहां पर संवरित, संवरित कौन-कौन होते हैं, संवरित के लिए, संवरित हो गया, जाएगा विवरित के लिए अब श्स इसमें आयता है ए NICK ओ और एक यह भी आयता है आप यह ता है और डेको भी लेते प्रॉदध में तो अब आप देख लिए होंगे कि यह क्या है रश्व envy cur debt Tradition है and gas water मद्यासलार पस्यासलार विवर्यत पोगया संविद्थ हो गया और डुपन इस तरीके से आप लोग यहां पर देख मतने की से अगर ४र्षवार यहां पर दो वर्णों को बान जाता है एक यह को और एक वह को इसको याद रखना यह पूछा जाता है अभी जो इसी में से कुछा गया है लुंठित और एक पार्सिक पार्शिक लगा हो जाता है तो यह सब भी कुछ्छन थोड़ा है आप डीटेल में उतरेंगे कभी समय देंगे तो समझ पाएंगे अब यहां ध्यान देना यह जो है वह अर्धस्वर कहा जाएगा एक वह भी अर्धस्वर कहा जाता है तो कुछ जानकारी जो उससे समंधित थी मैं आप लोगों को बता दिया जो समंधित जानकारी थी मैं बता दिया ठीक है चलिए आगे चलते हैं आज सामने सामने कहां आवाज नहीं आ रही कि महापराण ध्वनिया व्यंजन वर्ग में किसे समयMed रहे हैं अवर्धों के दूसरे चौथे और शला परतियां रहे कि ए तो बताओ downward लगों के पहले तीसरे पाच्वें और यह वाले किसमें आते हैं अलपप्राण में आते हैं लो अच्छा को सने बढ़िया को सने आता है रिपीटेड को सने बहुत बार को सन पुछा जाता है तो ऐसे प्रशनों को भी आप दीजिएगा ठीक है आई बसमझ में चलिए जो यह सकतर को सन पुछता जाते हैं और दिमाघ में जो ही आते रहते हैं बहुत सारे हैं थिक हैं जैसे इसमें अभि अगर हम बात करें तो अग्होस है सब्ण पूछा जाता है ना तो चलिए स्वर्तांत्रीय कुछ ऐसे हैं हिंदी बहुत सारें उसमें आपको एक को लिए रटना कि अन्तरगत में रखा गया है और सल्ष पृत्याहर में यहीं 300 और हो आते हैं और यह क्या हो जाते हैं आपके उस्में वेंजन के बिला है और स्वास का प्रियोग किया जाए उन वर्णों को हम्म लोग क्या करते हैं इसमें अब पराण, जब उचान में कम पराण वायू निकले तो अलपाप्राण, जब अधिकव पराण वायू निकले to महाप्राण, ठीक, इस तरीकें से बताता है, तो इसे तरीकें से यहांly, कि जब उचान करते समय तो इसको अजोश का परयोग हो, वो इसमें हम लोग क्या बात करेंगे उसको अघोस नहीं है किया होता है प्रतेगवर के प्रथम और दिती अवर्ड और थिनूसर इसमें हो वाला जो यह वाला फौ होता है हिंदी में इनको अघोस कहा गया आप यहां संस्क्रीवाले रूर लगाओगे यह परिसान हो जायोग अगोस व्यंजन है कोई जिन के उचान करते समय के वह स्वास का प्रयोग अगोस होते हैं तो यह हो गया आपका यहां पर और सभी के बारे में अगर आप पढ़ेंगे डिपली पढ़ेंगे तो आप पुस्तकोफ पढ़ते होंगे तो उसमें मिलता रहे होगा और जो छोटा- कोई सब्सक्राइब होती है कि इसमें कौन क्या होती है और यह शर्चा होती है अब इतना डिप में अंदर बहुत कम पूछन होगे तो जानते हों जैसे हम लोग सांस्कित पढ़ते हैं देखिए बहुत गहराई मुतर पढ़ते हैं अब उतना गहराई मुतर करके हिंदी भी तो पढ़ाए नहीं है आप लोगों को तो कौन वर्ण ओट से ओष्ठ वाले नहीं है अब ओष्ठ वाला कौन सा नहीं होगा तो उपुपधमानिया नाम ओष्ठ वहां भी लगा यहांrais भी लगेगा पाफा बाभामा ऐसके नाम कंठ होquinho घाएग सोगोंदो你在 lengvia थफ्वाड़नियों द्वानिया कहना ौन है अब बताँ इसमें से अल्पप्रांड धुनिया कौन सी है अल्पप्रांड वर्गों के पहले तीसरे पाचवें पकड़ो फिर दूसरा है और पहला तीसरा पाचवाब दूसरा है यह दूसरा कट जाएगा बी वाला क्या हो जागा गड़िया कन अभी तक हमारे साथ में जो ल ध्यान दीजिए अच्छे से ना और से जबूर कीजिए सभी लोग अपने सारे ग्रूप में बहुत अच्छा कोस्टन के उत्तर देते रहना चाहिए ऐसा नहीं कि हम नहीं देखते रहते हैं कम देखते रहते हैं और जहां पर काम बाली बात आती है कुछ उस पर हम डिसकस करत उन का अर्थ नहीं होता है क्या रंग आकास जात या फिर अच्छर तो परसे संख्या अठ्थार में हम बात करें तो रंग तो घूस नहीं है तो घूस नहीं है इसका मतलब पिर अब क्या बताओं इसमें से महादेव महादेव सभी लोग को नमस्कार अब बता इसमें से कौन सा वर्ण घोस नहीं है रहत और या फिर द तो पहला दूसरा ओलवा आप लोग सब पढ़े होंगे उसी साफ सभी आप लोग चाट सकते हैं ऐसे भी कौन वर्ण जो है वह गोस नहीं यह प्रशा संख्या 19 मे आएगा क्या आएगा तो ठीक तो मैं बता था कि जो अगोस होते हुआ वर्ण के पहले और दूसरे वन उसमें आ जाते हैं पहले दूसरे तो जो तव और नहीं है इसका मतलब ठीक तो इसके लिए आप कर सकते हैं सिद्धे-सिद्धे भी और सब को आप पकड़के ढोते रह इस वाले दूसरे वाले में आप द्यान देना जो अगोस होते हां वह अपर प्रत्यहे सद्धे वरके पहले और दूसरे वन कको और फर्शा सा तीनों सदें ठीके ए इस वाले फथको ठाय इस परला दुसरा द्यान देना एगे सब्सक्राइब उनियों को औउस्वार कहा जता है ठीक क्या है किन इद्वनियों को अनुस्वार और जिसको अभी क्लास सब्सक्राइब तो लोग हमसे जुड़े हैं उनको तो आप लोगों को पता चलता होगा कि कब क्लास होने वाली है तो सभी लोग नए लोग आए हैं और जो निचे टेलिग्राम लिंक उससे भी जूड़ जाएं और जितने भी लोग अभी इस वाले को नहीं देख रहे हैं तो इसको भी देख सकते हैं ठीक है चले आगे चलते हैं नेक्षवाले पर किने ध्वनियों को अनुस्वार कहता है स्वर के बाद आने वाली नासिक ध्वनिया व्याजन के बाद आने वाली ध्वनिया किसको कहते प्रसेसंख्या 20 में अगर आप उत्तर देखोगे तो आपको right answer मिलेगा कि आप प वाला सोर नहीं है अधून साब साब दिख रहा है कि अ हां चलो बताते रहो है कि इस वाले प्रेश्ण का उत्तर देना सभी लोग उत्तर देते रहें राइट नहीं तो तो रिवाज हए प्रषस्ण और संख्या 21 में आप देखें तिसमें यह री इसका उचाढह हम कर रहे हैं जिसे री जैसा या द्रिष्टी रिष्टी यह इस वाले देशा लेकिन वह है नहीं ज्यादनाई सब में यह री लगा है उसमें नहीं लगा है नेक्ष वाले लेते हैं जिम्ले खित में कंठ ध्वनिया काउन सी हैं कंठ से तो कख यर चच या फिर टड तो आपको पता होना चाहिए कि अविशर्जनी यह नाम कंठ शूतर है आप पढ़ेंगे कि उक कोश का और beton हम मुद्धन आपनाया कंठ होता है यहां कर एक करेक्ठ हो जागा 20 ऐा अध to पूछा जाता होगा तो उर्दु का सब्सक्राय। के साहत बार बारival बोल रहा हूं आप लोगों को विमल रहा है то क्विज को भी आप सभी लोग पार्शिपेट किया कि जिए को जरूर पार्शिपेट करें और जो भी जानकारिया उसमें सही शेर करें ताकि आप लोग को result या फिर उसका response या उसको सब कुछ जो है उसका पहुंच जाए ठीक तो वह सब को मिल जा रहा है ठीक जो ही मैं यहां से रिजल्ट या फिर रिपोर्ट देता हूं तो आप सभी लोग उसको एमेल या वाट्सप के माद्यम से सबके हां वो डाउनलोड भी हो जाएगा तो घबडानेक बात नहीं है सभी लोग क्विज भी करते रहें वो किस प्रकार के वन हैं सुपर्टेट की जो क्विज हम लेते हैं उसमें अभी 10 कोशन दे रहे हैं और जो एमपी वाली हो रही है यह प्रड़ा गाजी का क्यों परड़ा गाजी 15 कोशन में मिल रहा है आप लोग सभी लोग उसको जरूर किया किए सभी लोग दोस्तों को भी किसे करीबग YOUR कासे बना जब हम दोर में उ को मिला तो बन रहा है ौका हो गया कंठ उसथ क्या हो जागा फ्रस्षा ऑघया का उथा इसको जागा कंठ उस्थ है इसनी नमबर में निमन लेखित में ओष्ठ ध्वानी नहीं हैं ब्लिंग नहीं है तो ध्यान दोंपध मानियाना मोश चाहूफ गुरूर लिंक भी जाता है ठीक बहुत सारे लिंक मिलता है तो आप सभी लोग जरूर जूड़े रहें वहां से आप लोग को टेली मिल जाता है और कि जितने कम से कम समय में आप लोग सब्मिट कर दें तो सभी कोशन किया कीजिए घवरानिक बात नहीं उसमें नंबर नहीं कटने महला है जो रहेगा उस पर दिखाई देगा निमलखित में अच्छा कुछ कोशन में हम देखे थे एक कोशन था उसमें मैं दिया था तवल्लक आरह इसमें हम देख रहे हैं क सायद वृद्धिया या आयाद देदिये हैं क्या ठीक है ले लिजो चौथा आयाद ले लिजिए ऐसा आपसन है इसमें सिबताओ की तवल लकारा में कौशन दी हुई है इसमें कोई बहुत हमारे समझ से बहुत कठीन बात तो नहीं कुछ था लेकिन इसमें 80% लोग गलत कि इसमें गीसे बताओ क्या मिलेगा मैं आपको बता दू तवा ळ्ण लृकारह जब आप करते हैं तवा धन लृकारह और इसमें जब अ आता है जब र आया यहां के बाद मैं अगर लृई आए तेंसे दोनों के स्थान पर ल हो जाता है इसलिए तवल्लकारा बनता है और यह अल कैसे होता है यह अ गलत किये हैं मैं बिल्कुल मिल जाएगा गुरूर ऐसे कोई दुस्मानी नहीं है बस मिले आप लोग करिए भी अच्छे कोशन उसमें और सबसे अच्छी बात है उसमें पीडियोफ डाउनलोड हो जा रहा है सही एंसर के सांथ में और जो आप गलत किये हैं उसके भी सांथ मे दे दे रहे हैं तो बहुत अच्छी सिस्टम पर काम चल रहा है जल्दी आप लोगों को बहुत सारे क्वीश देखने को मिलेंगे और जो पीडियोफ का जो लोचा चलता रहता है सर पीडियोफ सर पीडियोफ यह चक्कर छुड़ जाएगा और उसमें एक चीज और पता चल इसमें क्यों से संधि बनेगी जिर्ग संधी बृत संदी एक तो इसे को षयों को से ओड़ियोफ बनेंगी इसमें इस वाले में लाकृती में क्या होगी इभी को इसको संबर करते हैं और वह हमने सर्वए नहीं चेक किया लेकिन आप सभी लोग मैं फिर बता दे रहा हूं कि आप सभी लोग देखिए इससे पता चलता है किस टाइप पर लोग जाके अटक रहे हैं और जब हमको पता चल जाएगा कि आप वास्ता में किस पॉइंट पर अटक रहे हैं तो ऐसे कोस्टन की किसे उसको मैं बता दूंगा तो इससे बड़ी अच्छे से समझ में आ जागी कि हां क्या होगा आगे गुरुजी गुरुजी बताया किसमें दिर्गस्वरसंदी होगा महादेव जब लरी धन आकृति में बताया तो लरी से अब बताओ अक सवाड़े दिर्ग में अक प्रत अपिता कहां समट्ब लगा दिया इस vidéos दिर्गसंदी को दिया जाता है लोग दिर्गसंदी लापेटते हैं ज्यान देना जब लुटे के बाद में कोई में स्वर आये तो यहावली जो है यहावर बदल जाता में यं संदी से बदलता और यहां पर हमको लगता है कि 95 % लोग ड्राप कर जाते हैं वो लगा देते हैं दिर्ग संधी इसलिए वह क्या हो जाता है लके रती दिर्ग संधी ना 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 लाकृती वाले में दिर्ग संधी नहीं है गुरुजी कि वहां पर काम करता है सुत्र काम करता है को यंड चीत का यंड हो जाना मतलब इसके बाद अगर सवर आएगा इंत जाएगा में चला जाएगा में चला जाएगा रि chains एक जो है ना में गया और ने में जब आक्रिती मिला न las इसमें हम जानते हैं 95% लोग गलत कर देते हैं कई बार हम देखे हैं इसलिए मैं इस वाले आप सन को बिसेश बताता हूं आज दिमाग पर आगया देखे तुरंट मैं पूछ दिया बता भी दिया तो ऐसे बिसेश को सन में जहां पर बहुत सारे लोग गलत करेंगे जब हम उस से फिर से आपको explain कर देंगे तो आप सभी लोग जरूर जुड़िये और आगे देखेंगे अगर ज्यादा मात्रा में अगर आप लोगों को आवसेक्ता पड़ेगी तो जो डेली का क्वीज होता है केवल क्वीज वाले कोसन पर एक्स्प्रेनेशन लेकर के हम आया करेंगे कीवल क्वीज वाले कोसन पर उसके लिए कोई अलग साट वीडियो बनाएंगे 15-20 क्योंकि कोसन बहुत कम होता है उस पर हम लोग 2-3 कोसन पर आप लोग प्राब्लम दाएगी साइट वीडियो बनाके आपको जरूर दे देंगे निमलखी तमें ओश्ट ध्वानी नहीं है अब उस्थ हो जाएगा तो यह सब तो जाएगे इचु यह सानाम तालू से तालव्य का हो जाएगा तो 24 निम्मर का हो गया एक करेक्ट हो गया नेश कोसन लेते हैं प्रश्ट संख्या 25 हिंदी की तालव्य ध्वनिया कौन सी है तालव्य इसलिए मैं बताया हूं कि आप लो सही या गलत करते हैं तब वहां से पता चलता है कि वास्ता में लोग मिस कहां करना है तब हम उसको जान पाते हैं ऐसे तो सभी लोग छाप देते हैं सबकार देखके ए सबकार देखके भी तो हम उस वाले पर सोचेंगे और जो सर्वे दे रहे हैं वह हमारे पास में रहेगा तो हम उस पर analysis करेंगे और वैसे ही question या उस वाले point पे जहां पे आप लोग गल्तियां अधिक हो रही है ऐसे question को देंगे और उस पे जो explain करेंगे उसको तो जल्दी सो समस्या है दूर हो जाएंगी एक तरीके सो diagnostic test के लिए भी quiz काम करेगा वह हमारे लिए आपका report ही दे रहा ह तो Hindi की ताल बझावनिया था तो एचवय शानाम पालू अब क्या हो जाएगा यह वाला बिल्कुल correct हो जाएगा क्वेंट प्राण है तक बता अलपप्राण कि होगी अलपप्राण क का मैं बार्बार का कोशिंद बहुत और करवाता हूं इसमें वर्णमाला वाले चेप्टर में अब तो चेप्टर 22 परम कर दिये हैं आप लोग इतनी बार आप लोगों से बिल्कुल करोगे अच्छेस करोगे एक चक्टर परियाप्त कुस्ण करवाएंगे क्यों नहीं हो∑गा ठीक लहरों से डर करनाों का पार नहीं होती और कोशिष करने वालों की धार नहीं होती तो एलपप्रान क्या है तो वर्गों के पहले तीसरे पाचमें और यह वाले और परत्यार जिसको क्या बोलेंगे हम लोग महाप्राण और नहीं होते है physics ठीक है एक कोशन आ जाता है और बहुत अच्छा किस्मत तब रहती है जब जो पढ़ा जाए एक दम बिल्कुल वहीं आ जाए और 27 नमबर वाले कोशन में थोड़ी सी दिक्कत वाली यहां पर एक दे दिया है जिसके थोड़ी समस्या हो जाती है हिंदी की इसपर्स भी हो घोस भी हो महापराण हो दंते हो हम क्या करते हैं कि पहले देख लीते हैं कौन सा है तो हम तुरंत चेक कर लिए हैं क्या क्या तो दंत में आ जाएंग तो होगा नहीं तो दंते वाली कंडिशन पूरा करने के लिए अब ऐआ बात है remains दूसरा होगा हम JPE यही तक चेक कर करके इसको क्या कर देते हैं कम लेकिन थोड़ी सी अच्छा इस पर्स भी है घोस्त वाले पर जा करके एक बात अटक जाती है कि आप लो जब हिंदी में पढ़ते हैं तो हिंदी में आप पढ़ते हैं घोस कौन था तो जो जो हस्त प्रत्याहार में है अर्थात प्रस संख्या 27 के लिए तो आप एक चीज थोड़ा हिंदी में ध्यान देना कि जो हिंदी में अघोस है या जो हिंदी में घोस है थोड़ा इसके उपर द्रिष्ट्री पढ़नी चाहिए तो जो हिंदी में सघोस माना गया है जिसको हम लोग कहते हैं तो वह हिंदी में है वर्गों के तीसरे और चव थे काउन वर्गों के तीसरे अब यहां पर हम देखो लिख रहे हैं यह हिंदी में संस्कृत लगाए थे तो एक जगा हम परसान हुए थे इसको कुछ दिन पहले फिर हम वहां पर कर लिए थे दोई श्टेप पर चेक किए करेक्ठ हमार दिये सी तो सही हो गया लेकिन कुछ लोग बोले कि सर्या अघोस है कि घोस है तो संस्कृत के द्रिश्ट से अगर आप देखेंगे वहां का घोस यहां के घोस से कुछ अंतर है यहां वाला घोस क्या है इसको हम यहां समझ लेते हैं संस्कृत वाले में क्या है ना कि जो हस प्रत्याहार में आता है वह हो जाते है खोस अर जो खर्ट्याहार में आता है यहां क्या होता है अगोस है Ecuador तो यहां यहां से आप लगाओगे तो यहां गलत हो क्योंकि वर्गों का खर्पत्यार वर्गों का दूसरा और पहला इसमें आ जाएगा गलत हो जागा दिमात में फिर मैं सोचा कि यह हिंदी में अलग है तो हिंदी में क्या है फ्रॉडबा इसको देख लो अगर यहां संस्कृत का नियम एक बार में पहले परसान हुआ था और एक होता है और यहां पर इस तरीके का आपसन दिखने में लिए जो और होस है यह वर्गों के पहले पहले दूसरे तीसरा कहां से बार बार लिए पहले दूसरे और और तीनों सा चासा और यासा इसको अघोस माना गया है और जो सघोस है यह है प्रतियक वर्ग के तीसरे चौथे और पाचवा वाले भी ठिक इसके साथ में यारल लव यारल लव अब कर्मचा इसमें सहर नहीं है तो यहां डाल दो एक हर और कर्मचे हिंदी में आप लोग देखे होंगे एक आता है एक आत यहां पогस में डाल दिया गया है और इसको अगोस में डाल दिया गया है तो आप किसी एक को जो है याद रखेंगे तो आपका काम बन जाएगा, एक का क्याम बन जाएगा को दूब बोलते हैं हमारे यहां लाइट हाफ हो गई कोई प्रावलम लग रहा आ गया जिसकी वैसे हो सकता है कि कोई प्रावलम क्लास में एक बार चेक करने दो गूड आफ्टर नून कोई प्रावलम या तो लाइट कड़ या तो ठीक रहता है तो इंवर्टर मोड पे चला जाए तब भी सही है यहां तो लाइट फुल सही रहे तब सही रहता है यहां हो जाता है विच में फस जाता है तो अच्छा इस वाले जनकारी को आप लोग यहां पर नोट करिएगा और ध्यान दियेगा यहां पर यह था जो है वर्गों का पहला और दूसरा किसमें आ परसानी तो हमको भी हुई फिर यहां से जब चेक किये तो समझ में आया कि यहां कुछ नुकुछ क्वेशन में मिस्टेक तो है क्वेशन मिस्टेक तो है न ठीक तरीके से पूरा उस्ते चलेगा न इससे चल रहा है तो फिलहाल यहां पर आप अगोस बना लिए इस वाली प अगोस में चला जागा देखो वर्गों का चौथा वर्ण आ जागा यहां पर और जो वहां पर हम लोग गहते थे जैसे हिंदी में गाते हैं उस तरीके सभी हो जागा वैसे भी हस देखो यहां पर संस्कृत वाला तो काम करी रहा है देखो मतलब वहां पर सभोस नहीं लिखा होता है वहां के वाल घोस लिखा होता है थोड़ी भांत उत्पन होती है आओ तो सब सही है अब वहां पर यह सब वर्ण नहीं होते है और यह सब तो होते हैं यह सब तो खर प्रत्याहार में भी देखोगे तो यह आएगा ठिक खर विवा और इहां पे लिखा ज़ला थोड़ा अंत्र फ्सपंचन हुंता है और प्षाब घोश कर लीजिए गा दो तभी सभी हो पाएगा तो इहां पर एक कोशन में इसमें और एक कोशन जस्ट किसी का भईवा आउर है आगे यहां देखो ठीक ठीक उसी तरीके का है यहां भी देखो कहां चले गए हम लोग कोशन हट गया कि किसी तरीके से हम लोग चले आए दूसरी जगह पर हां मिल गया चलो इसमें देखो हिंदी की इस पर्ष घोस महाप्राण और ओष्ठ व्यांजन पर ओष्ठ में आएंगे दा पर हो गया बचा तो क्यों यहीं बस वहीं बचा और यह क्या है चौथा वण है और अभी अभी हम लोग चर्शा किये हैं कि जो वर्गों का चवथा वण है या घोस में आएगा घोस मतलब यहां सखोस निखा होगा इसकी भरामति दिमाग में आती है तो दिक्कत होता है यहां किवल गोस हो गया महाप्रान भी हो गया महाप्रान होने के लिए वर्गों के दूसरा चउथा और सल चाहिए चाहिए सब कुछ चाहिए हो गया थोड़ी सी एक अंतर है और घोस वाला जो सब्द है तो संस्क्रिप में आपको घोस लिखाई देता है और यहां सघोस ऐसा लिखा होगा या घोस भी लिखाईगा तब भी आप मानिएगा दूसरी चीज घोस वाला या सघोस वाले में यह जो दूइगुण वाले हैं यह और जो इस तरके का जो है इसको और अघोस वाले में इस वन को आप जोड़ लीजीए बस इतना अंतर कर लेंगे तो आपका हो जायगा । फिर सही हो जागा नीच चलते हैं 29 सब्रिट है। प्रद्प से आगया पर सम्भृत के वाला केस यहां पर हिंदी में इनी को माना गया दिर्ग-ईप को के योर्ट माना गया आज ही की क्लास में पीछे आप जा करक कि मैं देख अले Case के लिए क्झा Caesar हूं dr यह कोशन पुछा गया है तो संब्रित स्वर्ग दिर्ग ई और दिर्ग उफ इसमें से अगर दिया ले तो सही कर लेना और यह सब नहीं है आज ही क्लास में पीछे लिया हूं पीडियोप में आप जा करके देख लिजेगा या फिर क्लास बैक कर लिए मैं बताया हूं कि कौन से संब्रित बताए गए है कौन सा अर्ध संब्रित है जैसे अगर यहां कोशन करतें अर्ध संब्रित अर्ध तो नहीं लिखाया है नहीं अगर यहीं अर्ध लिख देते तो हरश्व लिखना पड़ता है ध्यान देना यह तो संब्रित हो गए लिए अर स्वन्ट फ्रिश्ट उसंवर्ट स्वर्ट उस्वर्ण वहां पर उतना एक्योल करते हैं लेकिन हिंदी में थोड़ा इससे अलग है तो हिंदी वाले आप अलग करके पढ़िए गा इसको आप लोग करते ने गुरुजी सब कुछ क्या सेम है या सब कुछ अलग है तो जो चीजें अब अलग है हिंदी में अब हम बताये थे ना जब मैं हिंदी बढ़ाने लगूंगा तब बताता रहूंगा कि हां कौन से संस्क सब कुछ सेम है लेकिन कहीं कहीं वह क्या हो जाता है घच्चा खा जाता है तो कोई संस्कृत का और हिंदी का दोनों अगर जानकार रहे तो बताये कि हम वहां पर यह दूसरा यहां पर दूसरा है और उसको फिर आप लोग जरूर एक बार देखेंगे तो सही हो जाएगा ठ देना तो दोनों पेपर पड़ेगा आपको हिंदी भी संस्कृत हलाकि मैक्सिमम चीजे मैच करती है नब्य परसेंट आप देखोगे तो असी परसेंट सब मैच करता है हिंदी की बहुत हुआनी किसकी है तो पा ठबा भा और मा क्या अच्छा हिंदी में देखेंगे ना तो तो आप लो को क्लास तीस को स्ञा आगे वाले क्लास में करवाथ प्र जो उणग लोग के से लगा जोफिस में लो लोग अभी भी लेखपाल सूपर टेट या फिर यूपी टेट या सी टेट किसी कभी अगर नोट सुगरे चाहते हैं या जो आप लोगों को कोई इनफर्मेशन अगर यहां पर चाहिए तो नीचे इस कॉलिंग में नंबर चल रहा है आप लोग उस पर नंबर पर वाट्सप या मैसेज कुछ भी कर सकते हैं ठीक तो आप सभी लोग जुड़िये मिलिये सेयर कीजिए जतना भी ज़्यादे ज़्यादे लोगों तक पहुंच करते हैं तो वहां से आप लोगों को बिल्कुल अच्छा फार्मेट में होगा अभी एक बच्चे का किसी का था साथ देखे अगर हमारे पास हो अभी तो हम आपने आपको दिखा सकते हैं कि देखो इस टाइप का वहां क्विज आपका उसका रिजल्ट जो है वह दिखाई एक सेकेंड बस आप लोग कुछ सेकेंड के लिए बस मैं आपकी विंडो थोड़ी सी ब्लैक करूंगा फिर उसको ला लूंगा तो ओपन कर दूंगा बस एक सेकेंड रुके रहेगा मैं दिखालता हूं उस टाइप का आपको पेपर भी मिल जागा बहुत अच्छा रहेगा रिऊका पेपर भी मिल जाता है तो कि लोग जो ही आपको लोग कर देते हो आप लोगों को पूरा को पूरा देखो इस तरीके से придi ip दिया जाता है ठीक जो आप लोग की रहेग जंए हे कि गलत है इस बात का यहां पर तो आभी नहीं पता चल पारहा है कि आपका यहां सही है कि गलत है लेकिन जो आप लोग कोस्टन किये हो इस चीज को यहां पर यहां मिल जाता है अब यह सही है यहां गलत है इसके लिए मैं आप लोगों को बता दूँ कि मैं एक और seat जारी करता हूँ, हालां कि आप लोगों को जो जारी होती है, जो आप लोग देख पाते होंगे, उसमें तो पूरा इसपस्ट लिखा होता है, उसमें बिल्कुल इसपस्ट लिखा होता है कि इस question में यह आप लगाए हैं, इसका question यह सही है या यह गलत है मैं आप लोगों को एक पीडियफ और जो शेर करना चाहूंगा और उस दिखाना चाहूंगा अभी जश्ट अभी दिखा रहे हैं उसमें आप लोगों को देखेंगे तो पूरा का पूरा जानकारी जो है ओ दिखाई देगा तो आप लोग बिलकुल उससे यहां से जल्दी से आजाओ खुल्या सिम्सिम अभी जश्ट हो रहा है कुछ से करने मिल जा रहा है तब तक हम आपको बता दें भजन सुना दें अच्योतं के सवं क्रिश्न दा मुदरं रामना रायडं जानके वल्लभं यह देखिए जो ही आप लोग करकर के फाइनल होते हैं तो जो हमारे यहां से आता है ठीक जो हमारे यहां से एक रिस्पॉंस इट जो आप लोगों को दिखाई देता है वह कुछ इस तरीके से रिस्प वर्णों के कुल कितने व्यद होते हैं तो यह जो ग्रीन है यह वाली करेक्ट है और अगर आप इसको किये रहेंगे तो यह आपके सामने ग्रीन दिखाई देगा और यहां ठीक का निशान है कि यह करेक्ट एंसर है जो लोग गलत की है देखिए उनका ऊपर नीशे चला जा में लोगों को संफर्ण देते कितने लोगों को मतंब कितने लोग की जादा जा रहे हैं या फिर कौन सा कोशन ज्यादा समझ में नहीं आ रहा है यह सब सारी चीज़ें अब हम लोगों को थोड़ा पता चलेगा तो आप लोगों को एक और भी ब्यातर चीज़ों को उपलफ्द कराएंगे तो आप लोगों को टेली ग्राम जो नीचे चल रहा है जाएगा लर इलर्निवी में आपको एक response it में यहां पर दिखाना चाहूंगा विर यहby मिल पाया है उसको मैं आप दिखा रहा हूँ पर रहा हो कि उपता तो अप लोग बने bbie किसी का रिस्पॉंस होगा तो सोचे गा किसी सब दिखा कि हमारा बेजती करा रहे हैं तो वाहला मैं खोल दे रहा हूँ जैसे दूसरे का मेरे वाले प्लेकाक आया होगा मैं गुसमें मिला होगा और नहीं खोल के आप लोगों को दिखा देता हूं कि अग्ट्राल सीट जो आती है उसमें थ्यार कि अग्ट कि अग्ट कि तरीके का आप लोगों को एक सीट मिल जाएगा रुख जाओ पहले इस वहटाओ आगे इस तरीके से नाम अगर आप पहले इस तरीके जाओ इस यहां फिल करेंगे तो सभी जगा जाएगा अगर आप लोग कोस्न दरता आता है देखो सभी रहोगे आपके सामने आपके सामने वह अगाएगा और यहां देखो यह आप गलत किये हैं क्रास का निसान बनाया और इसका सही आपसन यहां पर दिया गया है या आपको नहीं पता है कि जो वृत्ति लिखियों वृत्तिकार होते हैं बहुत सारे लोग ऐसे गलत किये हैं इसमें और यहां पर देखो जितने भी और कुशन सही रहेंगे सब के सब आपके सामने आईसे लब्द हो जाएंगे इस तरीके से इस फार्मेट में ठिक तो अगर आप लोग यह दिये गए इन्फॉर्मेशन को यहां पर सही भरोगे तब इस सब कोई दिकर नहीं है डिस्क्लोज नहीं होता है सब शुरच्छी तुरहता है आपको यह सब सारी यह भेज दीजिए यह भेज दीजिए बहुत अच्छे फार्मेट में मिल जाएगा अब बताओ कितने लोगों को यह क्विस सही लगेगा बहुत सारे लोग हैं जो कहेंगे कि नहीं सर क्विस हमारे लिए साही नहीं है आपके लिए हमारे समसे तो अगर आप लोग दें तो क् करेंगे ठिक सेशन को हम इसी पर आफ करेंगे जितने भी लोग है सबी लोग सेयर करें पढ़ें ठीक है तो आगे के तीस कोशन को हम नेक्स डे में साल्व करने वाले हैं तो अभी के लिए इतना ही थैंक्स पर वाचिंग